हेलो स्टूडेंट्स, तो पिछले वीडियोस में आप लोगों ने इरेजर, इरेजर टूल के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो आज आप लोग का फर्स्ट टॉपिक है ink bottle tool. Ink bottle tool क्या होता है? तो इंक बॉटल टूल आप लोग को एक स्ट्रोक मतलब जो बाहरी लाइन होता है उसका कलर चेंज करने में, कलर या फिर उसका विथ ब्रेथ हो गया, उसका स्टाइल हो गया, शेप हो गया, ये सब चेंज करने में आप लोग का हेल्प करता है, ठीक है। देखो the ink tool let you change the stroke color line width and style of a line और शेप आउटलाइन, ठीक है। फिर using the ink bottle tool rather than selecting individual line and object make it easier to change the stroke attributes of multiple object in at a one time. अब देखो हम क्या कर सकते हैं, इसमें इतना सारा चीज़ लिखा हुआ है, हम बहुत सारे अलग-अलग को अगर सिलेक्ट कर लेते हैं तो एक ही साथ वो सारे का कलर चेंज हो जाएगा। अगर हम जो सिलेक्ट करते हैं स्ट्रोक के लिए वो सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर the step to use the ink bottle tool are select the ink bottle tool. पहले आप लोग को इंक बॉटल टूल सिलेक्ट करना है। Choose a stroke colour as describe in using the stroke and fill control in the tool box. और इधर साइड जो मेनू बनता है उससे आप लोग को स्ट्रोक का जो भी कलर साइज शेप चेंज कर सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करोगे। और फिर choose line style and line width from the stroke panel, और उसका विड्थ और स्टाइल भी, मतलब जो भी आप लोग सिलेक्ट करना चाहो सिलेक्ट करके इंटर मारने से क्या होगा, आप लोग का ये जो है स्ट्रोक कलर ये सब चेंज हो जाएगा, ठीक है। फिर paint bucket tool, paint bucket tool के बारे में तो आप लोग बहुत पहले से जानते हो, शायद वन या टू क्लास से ही जानते हो कि ये एक बाल्टी की तरह दिखता है। उससे हम लोग क्या करते हैं, कहीं भी अगर कोई शेप बना हुआ हो, अगर उस पर हम लोग क्लिक करते हैं तो वो पूरा उतना दूर तक कलर भर देता है, ठीक है। तो the paint bucket tool fills enclose area where colour, हाँ अगर आप लोगों का शेप जैसे ये है, ठीक है, तो ये पूरा क्लोज है तो इसमें आप लोग भरोगे तो सिर्फ इतना कलर भरेगा, ठीक है। पर ये अगर इस तरीके से खुला हुआ है तो अगर आप इसमें भरोगे तो वो पूरा जितना स्क्रीन रहेगा Computer पे पूरा में कलर भर जाएगा, ठीक है। तो ये एक इंक्लोज्ड एरिया में कलर भरता है, ठीक है। It can both fill empty areas and change the colour of already painted area. इससे क्या होता है कि आप लोग चाहो तो इससे फिल एरिया में भी भर सकते हो और बैक साइड के एरिया में भी भर सकते हो, ठीक है। और अगर कोई जगह ऑलरेडी पेंट किया हुआ है तो उस पर भी जाके पेंट बकेट लगाओगे तो वहाँ पे वो कलर आ जाएगा, ठीक है। You can paint with solid colour gradient fills and bitmap fills आप लोग इसमें बहुत अलग अलग तरीके का कलर भर सकते हो, जैसे ग्रेडियंट कलर्स हो गया, सारे भर सकते हो। You can also use the paint bucket tool to adjust the size direction and centre of gradients and bitmap fill इसमें आप लोग ग्रेडियंट्स और बिटमैप जो कलर्स होता है उसका आप लोग साइज़ भी और डायरेक्शन भी चूज़ कर सकते हो, ठीक है? कैसे भराता है, ठीक है? आप आप स्टेप देखते हैं कि कैसे यूज़ किया जाता है paint bucket tool. Select the paint bucket tool पहले तो ये, फिर fill the colour from the, फिर पेंट बकेट टूल में जो फिल करेंगे कलर, वो टूल कलर टूल बॉक्स से आप लोगों को सिलेक्ट करना है। Click the gap size modifier, ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप गैप साइज मॉडिफाइडर को चूज ही करें, क्योंकि आप लोग <clears throat> जहाँ तक जहाँ हम लोग पेंट भरेंगे वो हम पहले से ही गैप बना के रखेंगे कि उतना में ही भरना है, तो ये ज़रूरी नहीं कि गैप करना ही पड़ेगा। देखो यहाँ पे लिखा हुआ चूज गैप साइज ऑप्शन, ठीक है, वो मॉडिफाइडर और गैप साइज आपके अनुसार पे, अपने आपके मन पे आप लोग करते हो कि नहीं। Don't close gap if you want to close the gap manually before filling the shape. Close gaps manually can be faster from drawing complex. देखो अब इसका मतलब क्या है कि अगर आप लोग का ये जो गैप के बारे में मैंने बताया ना, वही गैप के बारे में यहाँ पे बात हो रहा है। आप लोग चाहो तो ये गैप को भरोगे तभी आप लोग का भराएगा, नहीं तो फिर नहीं भराएगा। जैसे ये दिखाया हुआ है कुछ यहाँ पे कि देखो don't close gap, close small gap, मतलब आप लोग जो पिक्चर बनाए हो उसमें अगर कोई गैप्स होगा तो वो आप लोगों को ये ऑप्शन भरने में मदद करेगा, ठीक है। फिर choose one of the close option to have a flash fill a shape has been gap है that has gaps, ठीक है। आप लोग किसी भी गैप्स को सिलेक्ट यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है, गैप साइज को। फिर उसके बाद क्लिक the shapes और enclose area that you want to fill. अब वो शेप्स में क्लिक करना है जहाँ पे आप लोग भरना चाहते हो। देखो यहाँ पे बताया है ना कि पी के अंदर भर दिया, ए के अंदर भर दिया, बी के अंदर भर दिया, यहाँ पे डब्बा बना के भर दिया, ठीक है। The step to adjust gradient of bitmap fill with the paint bucket tool are: select the paint bucket tool, click the transform fill, click an area filled with a gradient और बिटमैप फिल। इसमें एक है कि अगर आप लोग पेंट बकेट पे आओगे तो इधर एक ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफॉर्म फिल, इसमें एक एरिया होगा जहाँ के फिल्ड विद ग्रेडियंट और बिटमैप फिल होगा, वो आप लोगे तो इधर ग्रेडियंट और बिटमैप से भरेगा, ठीक है। <clears throat> अब टाइमलाइन, टाइमलाइन क्या होता है? तो टाइमलाइन के बारे में आप लोग सिंपली जानो कि टाइमलाइन क्या होता है। जैसे हम एक वीडियो चलाते हैं, ठीक है, तो वीडियो चलाते हैं या फिर एडिट करते हैं तो हम लोग को कुछ इस तरीके से दिखते रहता है, कि वीडियो जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। अगर हम लोग कोई वीडियो कट कर रहे हैं तो फिर ऑप्शन आता है ए कट करने के लिए, तो वो जो अंदर का हो जाता है वो फर्स्ट लेयर हो जाता है और इधर का सेकेंड लेयर हो जाता है। जैसे ये दिखा रहा है वीडियो चल रहा है, ठीक है, तो ये जो पूरा हो गया वो फर्स्ट हो गया, ये ये जो इतना दूर चल रहा है वो सेकेंड हो गया। आप चाहें तो इसे बहुत सारे लेयर्स में बांट सकते हैं, ठीक है। ये आप लोगों को आगे पढ़ना है। देखो फिर देखो, the timeline is area where we organize and control time based animation in Flash. इसमें क्या है कि टाइमलाइन एक वैसा ही टाइमलाइन आएगा, बस इसमें उसको यूज़ किया जाता है कोई भी टाइम बेस्ड एनिमेशन को कंट्रोल करने में, ठीक है। Flash document divided length of time into frame. अब देखो एक फ्रेम रेट नाम आएगा यहाँ पे, ठीक है। फ्रेम रेट क्या होता है, तो फ्रेम रेट होता है जैसे किसी भी वीडियो का क्वालिटी, उसको हम लोग फ्रेम रेट बोल सकते हैं। उस तरीके से, उसी तरीके से किसी भी एनिमेशन के क्वालिटी का हम लोग फ्रेम रेट बोलते हैं। अगर एनिमेशन का फ्रेम रेट बहुत लो रहेगा तो हम लोग को बहुत ही वो लो क्वालिटी में नज़र आएगा। और अगर इसका एक फ्रेम रेट होता है twelve F P P S, मतलब फ्रेम पर सेकेंड, देखो यहाँ पे बताया हुआ भी है twelve F P P S, ये एक डिफ़ॉल्ट फ्रेम है जिस पे कोई भी वीडियो आसानी से चलता है, ठीक है। उसके बारे में आगे पढ़ेंगे। In our document we can set how many frames are shown per second. देखो हम लोग वीडियो में अगर हम लोग चाहें तो हम लोग अपने डॉक्यूमेंट में से सेट कर सकते हैं कि किस तरीके का वीडियो, किस तरीके का फ्रेम रेट हम लोग का वीडियो में आएगा, ठीक है, एनिमेशन में आएगा, this is known as frame rate, इसको हम लोग फ्रेम रेट बोलते हैं, ठीक है। When the frame are shown in a sequential order our brain interprets change between frame as animation. अब क्या है फ्रेम, फ्रेम को अगर हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं तो समझने का शक्ति हमारे ब्रेन ब्रेन के पास होता है, तो वो एक फ्रेम को वीडियो में समझता है, ठीक है। फिर when an animation has just दो frame rate, we we are able to see each frame individually and the movement appears choppy. देखो अब अगर कोई भी वीडियो को बहुत कम क्वालिटी होता है तो हम लोग वो हैजी दिखता है, मतलब लाइन लाइन टाइप का दिखता है ना, तो वो हो जाता है फ्रेम, ठीक है। वो ही एक इंडिविजुअल फ्रेम से मिलके एनिमेशन बनता है, इसीलिए वो लंबा लंबा लाइन दिखता है तो वो अलग अलग फ्रेम शो करने लगता है क्योंकि वो बहुत लो पे चलता है, ठीक है। और वही अगर हाई रेट पे फ्रेम चलते हैं तो वो हम लोग को वीडियो के तौर पे हम लोग को माइंड लेता है उसे, ठीक है। When the frame rate is high, our brain can no longer pick out individual frame and animation looks clean. Frame rate अगर हाई रहता है तो हमारा हमारा जो वीडियो है वो बहुत अच्छे से हमारा माइंड ले पाता है और वो एक वीडियो की तरह ही दिखता है, ठीक है। To give you a Refresh for typical frame rate, keep the number in mind. The default frame rate होता है, फ्रेम रेट का पर सेकेंड होता है जो कि डिफ़ॉल्ट होता है, मतलब ट्वेल्व एफ पी एस ही होता है। अगर देखा जाए तो इससे अगर हम लोग कम करेंगे तो वीडियो ख़राब हो जाएगा और ज़्यादा करेंगे तो हमारा क्वालिटी बढ़ेगा, ठीक है। ये हो गया एक normal frame rate. A typical Hollywood movie uses twenty four F P P S. एक हॉलीवुड मूवी जो है वो twenty four F P P S use करता है अपना हाई क्वालिटी बढ़ाने के लिए, और टीवी का movies usually thirty F P P S use करता है। It is not necessary for a Flash document to have a frame rate of twenty twenty four to thirty since animation are typically used on a web and a higher frame rate dramatically increases the size of the document. हाँ, ये इस बात सही है। अगर हम लोग जितना फ्रेम रेट बढ़ाएंगे, जितना क्वालिटी बढ़ाएंगे, हमारा एक डॉक्यूमेंट का साइज़ उतना ही बढ़ेगा। तो ये ज़रूरी नहीं होता है कि हम लोग एक डॉक्यूमेंट या कोई एनिमेशन बना रहे हैं तो उसका फ्रेम रेट हम लोग बढ़ा के हाई करें, क्योंकि जितना हाई बढ़ाएंगे उतना हम लोग का साइज़ भी बढ़ते जाएगा। Twelve F P S given as a smooth animation without a larger file. Twelve F P S क्या है, अगर हम इस पर अपना फ्रेम रेट रखते हैं, ठीक है, तो इससे क्या होगा ना कि हमारा वीडियो और एनिमेशन जो है वो स्मूथ भी चलेगा और हमारे फाइल का साइज़ भी बड़ा नहीं होगा, ठीक है। अब है टाइम लेआउट, ये टाइम लेआउट में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं। तो पहला हो गया टॉगल लेयर विजिबिलिटी, यहाँ पे लेयर्स का विजिबिलिटी दिखता है। टॉगल लॉक लेयर, एक लेयर को अगर हम लोग चाहें तो बंद कर सकते हैं और दूसरा लेयर चलता रहेगा, ठीक है। फिर time, time header या टाइम लाइन हेडर, यहाँ पे टाइम लाइन हेडर है कि कैसे वीडियो जा रहा है। फिर प्ले, प्ले हेड, वीडियो अगर प्ले होता है तो इसी पे चलता है और ये हो जाता है time line header. Time line header हो गया कि कितना दूर का वीडियो है, प्ले ले हेड हो गया कि कहाँ तक आप लोग का वीडियो प्ले हुआ है। फिर फ्रेम बाय फ्रेम एनिमेशन, ये हो गया फ्रेम बाय फ्रेम एनिमेशन। अगर एक एक लाइन है, लाइन बाय लाइन हम लोग का वीडियो दिखता है तो उसे हम लोग फ्रेम बाय फ्रेम एनिमेशन करते हैं। ये फ्रेम लेयर है कि कितना लेयर यहाँ पे बना हुआ है, यहाँ पे क्रिएट न्यू लेयर और डिलीट न्यू लेयर और क्रिएट न्यू फोल्डर। यहाँ पे न्यू फोल्डर बनाने के लिए ऑप्शन है और लेयर बनाने के लिए और डिलीट लेयर करने के लिए भी ऑप्शन दिया हुआ है। क्रिएट फ्रेम बटन, यहाँ पे हम लोग फ्रेम बटन भी यूज किया हुआ है, क्या आप लोग यहाँ पे फ्रेम को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं या कोई और फ्रेम ये, ये क्या कर सकते हैं उसमें लगा सकते हैं। फिर elapsed fine indicator, elapsed time indicator, यहाँ पे टाइम का इंडिकेटर दिया हुआ है, ठीक है, कि आपका वीडियो कितना से कितना दूर तक गया है, ठीक है। उसके बाद फ्रेम रेट इंडिकेटर, यहाँ पे फ्रेम रेट बताएगा कौन से फ्रेम रेट पे आपका चल रहा है। फिर करेंट फ्रेम इंडिकेटर ये है आप लोग का वीडियो का कितना फ्रेम है और ये बताएगा कि कितना पे आप लोग का वीडियो चल रहा है। फिर onion syncing button, onion syncing button normally आप लोगों को बस <laughs> यहाँ पे दिखाया हुआ है कि एक लेयर पे दूसरे लेयर पे है या सेकेंड लेयर पे तीसरे लेयर पे, फ़र्स्ट लेयर पे। यहाँ पे लेयर को दिखाने का काम करता है ओनियन सिंकिंग बटन, ठीक है। फिर क्रिएट थिंकिंग बटन के बारे में तो हो ही गया। आप लोगों को बस इसमें लेयर के बारे में ही पढ़ना है कि कौन सा लेयर कैसे काम करता है और कैसे हम लोग एक लेयर को ऐड कर सकते हैं, रिनेम कर सकते हैं, कैसे कैसे अलग अलग लेयर के साथ हम लोग काम कर सकते हैं। तो ये सब आप लोगों को सिर्फ पढ़ना ही होगा क्योंकि इसका तो प्रैक्टिकल हो नहीं सकता है क्योंकि ये अब है नहीं, फ्लैश सी एस थ्री अब है नहीं आप लोग के Computer में, ठीक है।